प्रणाम करते हैं आज किस वीडियो को प्रणाम करते हैं अक्सर आपने देखा होगा और सुना भी होगा कि साधू महात्मा जो होते हैं या फिर भगत वगयरा जो होते हैं ये मोर पंख रखते हैं अपने पास में जहड़ा वगयरा लगाने के लिए या फिर बूत वगयरा ब से उनको जाड़ता है मोरपंख आध्यात्म में एक बहुत ही विशेश स्थान रखता है कि यह इसलिए नहीं कि वह जाड़ा लगाने के लिए काम में आता है जाड़ा तो लगता ही है उससे लेकिन मोरपंख के अपने आध्यात्मिक प्रभाव हैं जिनके कारण मोरपंख जो है वो किसी भी प्रकार की नकरात्मक शक्ती को हटा सकता है और सकारात्मक शक्ती का प्रभाह कर सकता है मोरपंख का इस्तेमाल लगबग हर व्यक्ति करता है जो अध्यात्म में जुड़ा हुआ है परन्तु वो इसके कारण से अनभिक जो हता है उसे ये नहीं पता होता है कि मोरपंख में ऐसी क्या विशेष्टा है जो उसे भूत बाधा निवारन के लिए या फिर तंत्रकाट के लिए उप्युक्त बनाती है आज इस वीडियो में मैं आपको इसी बार में बता हूँगा कि मोरपंख की ऐसी कौन सी विशेष्टा है जिस कारण से वो हर प्रकार की तंत्रवाधा में एक प्रभावी उपाय के रूप में सामने आता है अब कुछ लोग कहेंगे कि इसका कारण भगवान कृष्ण है क्योंकि वो मौरपंख धारन करते हैं जैसे कि अब सभी को पता है कि गणेश जी मुख्य रूफ से चुहे की सवारी करते है पर अंतो ये बत बहुत कम लोग जानते है कि भगवान गणेश के नौ और वहन है जिसमें सिंग है, अश्व है, सर्प है इस प्रकार से उनके करीब नौ वहन है जिन में से एक वहन है, उनका मयूर और इसका प्रमान हमें ऐसे भी मिलता है कि अश्ट विनायकों में से एक विनायक जो है जो अश्ट महा विनायक कहे जाते हैं जिनका स्थान महाराष्ट में है उन में से एक विनायक जो है, वो मयूरेश्वर गणपती है जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमारी कुंडलीनी में मुख्य जो चक्र होते हैं वो साथ चक्र हैं जिनके द्वारा हमारी अध्यात पे बहुतिक ऊर्जाओं का नियंत्रग होता है यहीं साथ चक्र जो हैं हमारे समस्त शरीर के क्रिया कलाप होका चाहिए वो बहुतिक हो चाहिए वो अध्यात में खोने नियंत्रित करते हैं आपको जो मैं बात बताने जा रहा हूँ वाचन करके हो सकता है कि आपको आश्चर हो क्योंकि मयूर के पंखों में जिन रंगों से मयूर के पंख बनते हैं या फिर जो रंग मयूर के पंखों में होते हैं ये वहीं साथ रंग हैं जिन जो साथ रंग हमारी कुंडिलिनी की प्रभामंडल के होते हैं यानि कि जो साथ रंग हमारे साथ चक्रों के होते हैं, उनी साथ चरंगों से मिल करके एक मयूर का पंख बनता है। मयूरिश्वर अवतार में जिस समय भगवान ने मयूर को अपना बहान बनाया था, उस समय उन्होंने अपनी कुंडिलिनी के साथो चक्रों की प्रभा और या उर्जा को एकत्रित करके उन से उस मयूर की रचना की थी, जिस मयूर पर वो विराजमान है। मैंने बोला कि भगवान गनेश के नौ अन्यवान भी है। उसी तरीके से उन्होंने अपनी कुंडिलिनी की सभी उर्जाओं को एकत्रित करके उन से उस मयूर की रचना की थी, जिस मयूर पर वो सवारी करते हैं। इसके साथ ही आप लोगों को यह भी पता होगा कि भगवान गनेश जो है, वो मूलाधार चक्र के देवता है। मूलाधार हमारी कुंडिलिनी का सबसे पहला चक्र है। और भगवान गनेश उसकी अधिश्ठात्र देवता है। तो जैसे कि मैं अपनी पहली वीडियो में बता चुका हूँ, कि हमारे शरीन में जभी किसी भी प्रकारगी कोई नकर अत्मक शक्ती कağıवास होता है, तो वो हमारे चक्रों में ही कहीं स्थापित होती है। हमारी कुंडिलीनी के चक्रों में, हमारे उप चक्रों में या फिर हमारे अनु चक्रों में ही उसका स्थान होता है कहीं न कहीं जब हम मोरपंख से जाड़ते हैं किसी को या फिर जब हम मोरपंख का प्रयोक करके किसी की नकरात्मक उर्जा को काड़ते हैं तो वो नकरात्मक उर्जा बहुत आराम से उसके शरीर को छोड़ दरके उस मोर पंख में वास करने लगती है क्योंकि एक मयूर के पंख का वहीं तत्व होता है जो तत्व आपकी कुंडलीनी का है अब बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि मयूर पंख को ऐसे ही प्रयोक कर लिया जाता है कि मयूर के पंख तोड़ के लाए उनको हमने ज़ाड़ना चुरू करते हैं उससे व्यक्तिती बजाएगा ऐसे नहीं होता है एक मूर पंख की ज़ाड़ू को सिद्ध गनने के लिए या फिर उसको उस लायक बनाने के लिए कि उससे आप किसी की नकरात्म हूर्जा को बहा सके किसी ले कुछ सके उसको जागरित करने के लिए आपको कुंड़िलिनी के साथो बीज मंत्रों का अनुष्थान.' चलिए उस जाप की ओरज़ा समरपित करने पढती है। पर जिससे कि आपको प्रेयोग करना है तब जाकर के वह मयूर पंक जो है वो इस लायक बनता है कि आप उससे किसी को जाड़ा लगा सके तो ठीक हो या कुंगिलीनी के साथो बीज मंत्र जहां हो इस समय आपको आपके स्क्रीन पर दिखें मिल जाएंगे आपको करना कुछ नह करते हैं तो जिन साथ बीज मंत्रों को अभी आपने पीछे देखा आप लोगों को एक हफते का अनुष्टान करना है जिसके अंदर की आपको प्रति दिन एक एक बीज मंत्र की 51-51 वाला जाब करनी है और डेली जाब करने के बाद में आपको हाथ में जल लेकर के इस अंकल करता हूं और उसके बाद में जब आपका साथो दिन का इक पूरा हो जाएगा तब जाकर के वह मोर्पंक उसका बील होती है कि उससे आप किसी की नकरात्म गूर्जा को हटा सकें तो आज की इस वीडियो में दी गई ये जानकारिया आपको कैसी लगी मुझे जरूर बताइ झाल